स्रीराधे, नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल भक्ति मैं विदान्त में स्वागत है, दोस्तों आपको पता है कि मरने से पहले करन ने मागे थे श्रुक्रिष्ण से तीन वगान, जिने सुनकर द्यूदे में पढ़े गएते भगवान श्रुक्रिष्ण, महाभारत के पा अधिक्तर लोग उनके प्रति सांभूति के भाव रखते हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि श्रुकुष्ण भी उनके सिधानतों और नैतिक मुल्यों के कारफ उन्हें वीर योधा मानते थे भगवान सिरुकुष्ण के मन में भी करने के प्रति आदर भाव था माह भारत मा कावें से जुड़ी कई कहानिया हमीशा के लिए सभी के लिए जग्याशा का विश्यर रही है ऐसी एक रोचक कथा के अनुसार श्रुकुष्ण ने अर्जुन के प्राण बचाने के लिए इंद्र के करने को कहा आए हम जानते हैं आपको बताते हैं क्या कहाने की दोस्तों जब करन मृत्तु शया पर थे तब भगवान कृष्ण ने करने के दानवीर की बात कही जिससे अर्जुन को बड़ा अचंभा हुआ उन्होंने क्या अभी भी ये सबसे बड़ा दानवीर ही कहलाएगा आगा तब भगवान ने अनकी परिक्षा ली और भगवान एक ब्राह्मण का रूप लेकर गय और करन ने के पास जाकर उनके dönवीर होने के परिक्षा लेने के लिए करनी ने करें ने क्रिष्ण काफी प्रवावित हुए कृष्ण ने करण से कहा कि वह उनके कोई भी वर्दान मांग सकता है करण ने क्रिश्ण कहा एक निर्धन शूत कोई पाप ना हो उनकी इस एक्षा को शुन कर क्रिश्ण दुविदा में पढ़े गया क्योंकि पूरी प्रथवी में ऐसा कोई विस्थान नहीं था एक भी पाप नहीं हुआ हो कोई ऐसी जगा नहीं होने के कारण भगवान कृष्ण नियुक्त देखा लगवान कृष्ण ने दोस्तों आशा करता हूँ आपको जानकारी पशंद आएगी आप इस वीडियो को लाइक और शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें